आज मैं बनाने जाहरी हूं मटर पणीर की रेसिपी तो चलिए देखते कैसे बनारे हूं मटर परिणीर की रेसिपी इसके लिए रिफायन तेल ले रही हूं पानी में डाले पानि कटोनि रखें चैटोने निगाले पानी तारो प्वाइघा प सब्सक्कका हुआ को सब्सक्राइब में बोच जाती च्छानि दोनों साइट दो चमच के करीब घी या तेल जिससे भी चाय आप बना सकते हैं आधा चोटी चमच जीरा लेंगे खड़ा जीरा जीरा को तड़र के देंगे दो प्याज को ऐसे बारिक काट ले आए मैंने देख रहे हो बहुत कम मसाले में बन जाती है पैसे भी जीरा भून गही है अब इसमें प्याज डाल लेगे आख को फ्राई कर लेंगे गोल्डें होने तक प्याज को तल लें थोड़ा और फ्राइ करेंगे आधा चोटी चमच नमक डालेंगे नमक स्वादनुसार डालें आधा चोटी चमच चीनी डालेंगे अब चाहिए तो गुड़ भी डाल सकते हैं थोड़ी सी चीनी डालने से बहुत अच्छा टेस्ट आ ज सारे मसाले भून जाएंगे ऐसे बनाएंगे आपकी मतर पनिर की रेसिपी बहुत जल्दी बन पाएगे एक चोटी चमच हल्दी पॉडर एक चमच लाल मिर्शी के पॉडर तीखा जैसा पसंद करते हो ऐसी डाले अधनीय के पॉडर दो चमच ले लेंगे अच्छे से भून अब खड़े गरम मसाले का पॉडर अब खड़े गरम मसाले बहुत ना पहले लेकिन मैंने पॉडर ही डाला है यह जल्द बहुत रहे हैं देखे आप तेल भी चोट रहा है एक चोटी चमच पानी डाल करके वहुन लेंगे ताकि मसाले प्याज अच्छे से भून जाएंगे प्याज जल्द बाजी ना करें मसाले को धीरे धीरे भूने तब आपको मतर पनीर की रेसिपी बहुत अच्छी बहुत टेश्टी लगेगी मतर पनीर की सबजी मसाले अच्छे से भून चुके हैं घी अच्छे से छोट चुका है देख रहे हैं आप गी या तेल आप जो चा ताके वे पाच मिनट हो शुके थे तो भूनना भी जरूरी है सिब ढ़क कर नहीं पकाएं को खोल को कर बीच में मसालों के साथ तमाटर अच्छे से भून ले मेरे कुछ तमाटर अच्छे से नहीं पिसे थे वह भी गल जाएंगे तमाटर हमारी भून चुकी है अच्छे से इसी के साथ मैं डालूंगी एक कटोरी मतर थारे वाले मतर है ताजे मतर इसी स्टेज पर डाल लेंगे मसाले के साथ थोड़े देर भून लेंगे दो मिनट के लिए ढख करके पकाएं मतर भी पक गई है जबने पानी ठोड़ा यह ठोड़ा पानी ठोड़ा हैं एक कि मतर पनीर की रेसिपी में जादा पानी नहीं लगती है साथो इस अब चाहे तो पानी है अपल़ा थीकची रहता है तो अच्छी लगती है मतर गल चुकी है मटर ग्रेवी में अच्छे से पक गई है आप चाहे तो थोड़ा ज्यादा पका सकते हैं अब इसमें डालेंगे ये पनीर जो पानी में डाल करके मैंने रखा था पानी में डालने से ये पनीर इतने सॉफ्ट हो जाती है देख रहे हैं जैसे सॉफ्ट है पानी से निकाल करके साथ पका लेंगे दो मिनट पनीर के साथ पका लिया है मैंने हमारी मटर पनीर की रेसिपी तैयार हो चुकी है बहुत ही टेस्टी और बहुत जट पर बन जाने वाली रेसिपी आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले हरा ध पनीर की रेसिपी बनके तैयार है एक बर आप ऐसे बना करके देखें जट पत बन जाती ही यह रेसिपी बहुत टेस्टी बहुत हिल्दी